नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत है। तो जी हाँ दोस्तों, देखिए सांप्रदायिक सद्भाव आपके जो है Mental Aptitude में, जो कि ये तीसरा अध्याय है सांप्रदायिक सद्भाव का, और हम लोग सीरियल से चल रहे हैं। जिनको भी लगता हो कि कहाँ से ये मैटर है, क्या है, तो आपको बता दूं कि जितना भी मैटर है इससे हटके कहीं भी ये क्वेश्चन नहीं आने वाला। साथ में इससे संबंधित मैं आपको कई भी क्वेश्चन भी करा दे रहा हूँ हर एक अध्याय से रिलेटेड। तो इस अध्याय में भी हम लोग वैसे ही चलेंगे। तो चलिए देखते हैं, इसमें सबसे पहले कुछ कॉन्सेप्ट वगैरह देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करके इस अध्याय को समाप्त कर लेंगे। तो आप सभी लोग जो भी वीडियो को देखते हैं वो नोट्स कृपया बनाते चलें ताकि एग्जाम के समय में आप सभी लोग के लिए महत्वपूर्ण हो। तो जो जो इंपॉर्टेंट आप सभी लोग के लिए लगे आप सभी लोग नोट्स बना सकते हैं। तो चलिए इसमें शुरू करते हैं। पहला देखिए सांप्रदायिक सद्भाव। इसमें सांप्रदायिक सद्भाव यानी communal hormony तो इसको बोलते हैं। इसमें है भारत के स्वतंत्रता प्राप्ति के दौरान सांप्रदायिक सद्भाव अपनी न्यूनतम स्थिति में पहुंच गया था। देश के एक हिस्से का धार्मिक आधार पर विभाजन होने से देश भर में सांप्रदायिक दंगे हो रहे थे और सांप्रदायिक सद्भाव की स्थिति बिगड़ गई थी। वास्तविकता यह है कि जब देश में पृथ्वी पर मनुष्यों के बीच धर्म, जाति और संप्रदायों के आधार पर विभाजन हुआ, तब से सदा ही सांप्रदायिक सद्भाव की आवश्यकता महसूस की गई है। विभिन्न धर्मों के लोगों के बीच यह भावना है कि उनका धर्म ही सर्वश्रेष्ठ है, मुख्य रूप से सांप्रदायिक तनाव का कारण बनता है। करना कुछ नहीं, ईयरफोन लगा के सुन लेना है, साथ में आप सभी लोग को देख करके पॉज करके नोट्स बना लेने हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अपने हिसाब से लिख करके। इससे संबंधित प्रश्न भी मैं आप सभी लोगों को कराता चलूँगा ताकि आप सभी लोग को एकदम थोड़ा सा आसान लगने लगे और चीज़ें और पैटर्न समझ में आने लगे। अपनी धार्मिक मान्यता में थोड़ा भी विचलन मनुष्य को स्वीकार नहीं होता है और जब वो अपनी बात पर अड़ा रहता है तो विभिन्न धर्मों के लोगों से परस्पर घृणा फैलती है, जिससे सांप्रदायिक सद्भाव में कमी आती है। सांप्रदायिक सद्भाव का अर्थ सही है कि विभिन्न धार्मिक मान्यताओं से संबद्ध लोग एक दूसरे के धर्मों को घृणा की दृष्टि से देखने के बजाय आपसी भाईचारे के साथ रहें और देश की प्रगति में बाधा उत्पन्न न करें। सांप्रदायिक सद्भाव से युक्त समाज में व्यक्ति चाहे वो किसी भी धर्म का हो, अपने विचार समाज और राष्ट्र को समृद्धि की ओर ले जा सकता है। सांप्रदायिक सद्भाव का ठीक उल्टा है सांप्रदायिक असम्मति यानी डिसहार्मनी, कम्युनल डिसहार्मनी, अर्थात एक दूसरे के विचार और मान्यताओं को पूर्णतः अस्वीकृति के दृष्टिकोण से देखना और घृणा करना। सांप्रदायिक असम्मति आज विश्व भर में गंभीर खतरा बन चुकी है और इसका फायदा समाज के अराजक तत्व समाज के अराजक तत्व, आतंकवादी संगठन तथा अन्य प्रकार के धार्मिक उन्मादी लोग उठा रहे हैं। सांप्रदायिक असम्मति से कानून एवं व्यवस्था की स्थिति बिगड़ती और समाज में अराजकता व्याप्त हो जाता है। सांप्रदायिक कलह या झगड़े अब विश्व भर में गंभीर संकट उत्पन्न कर रहे हैं और इनकी वजह है इस प्रकार के संप्रदायिक द्वारा दूसरे या अपने से भिन्न संप्रदाय के लोगों को अपनी इच्छा मानने व विवश करना ताकि वे रोबोट की तरह उनके आदेशों का पालन करते रहें। लेकिन ऐसा कभी हो नहीं सकता है, क्योंकि इसकी तीव्र प्रतिक्रिया भी होती है और सांप्रदायिक झगड़े प्रारंभ हो जाते हैं। सांप्रदायिक सद्भाव द्वारा समाज में शांति और स्थिरता कायम हो सकती है। अतः इसे बनाए रखने के लिए निम्नलिखित आवश्यक बिंदु महत्वपूर्ण आप सभी लोग को ध्यान रखने हैं, जहां से आप सभी लोग का क्वेश्चन बन सकता है। सभी धर्मों एवं मतों से ऊपर मनुष्यता या मानवता का सम्मान किया जाना आवश्यक है और युवा लोगों को इस पर गुमराह हुए बिना विशेष ध्यान देना चाहिए। कोई भी व्यक्ति केवल धर्म, जाति अथवा किसी विशेष मत को मानने के कारण सम्मान नहीं प्राप्त कर सकता जब तक कि वह एक सही मनुष्य के रूप में व्यवहार न कर सके। अतः स्पष्ट है कि सर्वोपरि मानवता है, न कि धर्म। किसी भी व्यक्ति को उसके विश्वास के लिए विश्वास के विरुद्ध जाने पर विवश नहीं करना चाहिए। किसी अन्य व्यक्ति के धर्म अथवा जाति संबंधित नियमों एवं मान्यताओं पर कोई टीका टिप्पणी नहीं करनी चाहिए और ऐसे ही बातें अगर कहीं हो भी रही हों तो उन्हें रोकने का प्रयत्न करना चाहिए। किसी अन्य व्यक्ति से मिलने पर यह महसूस करना चाहिए कि वह अधिकतम रूप से आपके ही समान है। केवल कुछ बातों जो मत विभिन्नता के कारण हो सकती हैं में वह आपसे भिन्न हो सकता है। अतः ऐसी भिन्नता को बहुत तूल न देकर मानवीय दृष्टिकोण अपनाना चाहिए। लोगों के धार्मिक जीवन के मार्ग में बाधा उत्पन्न करने से बचना चाहिए ताकि वे भी आपको पीड़ित करने अथवा आघात पहुंचाने से बचें। यह बात याद रखनी चाहिए कि हम किसी के काम आ सकते हैं और दूसरे भी हमारे लिए उपयोगी हो सकते हैं। यह आवश्यक नहीं है कि हर परिस्थितियों में प्रत्येक आदान का प्रदान भी हो, लेकिन किसी भी सहायता करने से हमें असंतोष और पूर्णता का एहसास होता है। आत्मसंतोष और पूर्णतया का एहसास होता है। सांप्रदायिक सद्भाव कोई अचानक उत्पन्न होने वाली घटना नहीं है। इसे धीरे धीरे वर्षों के प्रयास और परस्पर विश्वास द्वारा ही प्राप्त किया जा सकता है। यह भावना धार्मिक, क्षेत्रीय और जातिगत देशों से दूर जाने के बाद ही उत्पन्न की जा सकती है। प्रत्येक व्यक्ति को अपने मस्तिष्क से पर से पड़े पर्दे को हटाकर इस संसार का अवलोकन करना चाहिए, क्योंकि इस पृथ्वी पर आखिरकार हम सब एक साथ ही रहते हैं। एक आदर्श सद्भावपूर्ण स्थिति में पहुंचने के लिए हमें उन साझा मूल्यों, सुविधाओं एवं शक्ति को पहचानना होगा जिन्हें हम एक दूसरे के लाभ के लिए प्रयुक्त कर सकते हैं।
भारत के संविधान के अनुसार देश का कोई आधिकारिक राजधर्म नहीं है, अर्थात भारत एक पंथ निरपेक्ष देश है। पंथ निरपेक्ष आप सभी लोगों को मैंने बताया था जब पढ़ रहे थे उसमें, तभी बताया था इसके विषय में। पंथ पंथ निरपेक्ष शब्द का अभिप्राय धर्म निरपेक्ष से ही है। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार संविधान के अनुच्छेद 25 से 28 में निहित है। इन अनुच्छेदों में नागरिकों की धार्मिक स्वतंत्रता के बारे में वर्णन किया गया है। अनुच्छेद 25 सभी भारतीय नागरिकों को विवेक की स्वतंत्रता तथा अपनी पसंद के धर्म के उपदेश, अभ्यास और प्रचार की गारंटी देता है। अनुच्छेद 26 सभी धर्म संप्रदाय एवं पंथों को अपने धार्मिक मामलों आदि के स्वयं प्रबंध करने, कानून अनुसार संपत्ति रखने आदि की गारंटी देता है। अनुच्छेद 27 कहता है, इसमें किसी भी व्यक्ति को किसी विशेष धर्म को बढ़ावा देने मात्र से टैक्स देने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। अनुच्छेद 28 कहता है, इस बात का पूर्ण रूप से निषेध करता है कि राज्य द्वारा वित्त पोषित शैक्षिक संस्थाएं धार्मिक शिक्षा देने के लिए अधिकृत नहीं होंगी। इसमें राज्य सरकार की तरफ से कुछ चार महत्वपूर्ण बिंदु भी बताए गए हैं, जो कि मैंने आप सभी लोगों को पॉलिटी में वहाँ पे पढ़ा दिया था। इस प्रकार उपरोक्त विवरणों से स्पष्ट है कि भारत के संविधान में भी सांप्रदायिक सद्भाव बनाए रखने हेतु विशेष प्रावधान किए गए हैं। तो आपने ये देख लिया इसके कंसेप्ट को अच्छे से। अब इससे संबंधित कैसे प्रश्न बनते हैं, आइए हम लोग देख लेते हैं। सांप्रदायिक सद्भाव की आवश्यकता होती है जब, कब हमें सांप्रदायिक सद्भाव की आवश्यकता होती है? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, किसी देश या राज्य में विभिन्न धार्मिक एवं जाति संप्रदाय के लोगों को किस एक साथ रहते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन है इसमें, सांप्रदायिक विद्वेष का क्या कारण है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अपने अपने धर्मों को सर्वश्रेष्ठ समझना। तीसरा है इसमें, सांप्रदायिक सद्भाव स्थापित किया जा सकता है। चार ऑप्शन दिए हैं, इसमें से आंसर होगा सी, सभी धर्मों एवं विभिन्न जातियों के लोगों की भावनाओं एवं आकांक्षाओं का सम्मान करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, परस्पर अलगाव से बचा जा सकता है यदि सर्वधर्म समभाव रखकर परस्पर मैत्री भाव की स्थापना हो। Option number D. Next question है आपका, शहरी सभ्यता यानी सिटी कल्चर किस प्रकार सांप्रदायिक विद्वेष रहित वातावरण बनाने में सहायक होती है? इसका आंसर है ऑप्शन डी, ये ए बी सी तीनों सही होंगे इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, धार्मिक भेदभाव मिटाने में शिक्षा बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि शिक्षा के नए स्वरूपों के कारण विविध क्षेत्रों में रोजगार के अवसर उत्पन्न हुए हैं, जिनसे युवाओं में व्यापक सोच का विकास हुआ है। ऑप्शन ए भी सही है, ऑप्शन बी भी सही है और ऑप्शन सी भी सही है। नेक्स्ट है इसमें सात नंबर क्वेश्चन, धर्म का पर्दा किसे अवरुद्ध किए रहता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, मनुष्य के मस्तिष्क को। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखते हैं, एट नंबर, आबिद अलवी नाम के एक युवक ने हिंदू मुस्लिम समुदाय में सांप्रदायिक सद्भावना हेतु अपने निजी प्रयास में क्या किया? हनुमान चालीसा का उर्दू में अनुवाद किया, इसका आंसर होगा। अब इनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। ये तथ्य, जौनपुर उत्तर प्रदेश के रहने वाले एक मुस्लिम युवक ने दो संप्रदायों के बीच आपसी समझ और सद्भावना विकास हेतु हिंदुओं के बीच पवित्र माने जाने वाले हनुमान चालीसा का उर्दू में अनुवाद किया, ताकि दोनों समुदायों द्वारा एक दूसरे की संस्कृति को समझा जा सके। हिंदी के विद्यार्थी आबिद इसी क्रम में उर्दू के ग्रंथों का हिंदी में भी अनुवाद करना चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनवर जलालपुरी द्वारा निम्नलिखित में से किस ग्रंथ का उर्दू में अनुवाद किया गया है? इसका आंसर है ए, श्रीमद् भागवत गीता को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, भारतीय संविधान में धार्मिक स्वतंत्रता संबंधित अधिकारों को किन अनुच्छेद में वर्णित किया गया है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 25 से 28 के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं है आपका, नेक्स्ट अध्याय शुरू होगा अपराध नियंत्रण। इसके विषय में आप सभी लोगों को डेली एक वीडियो इस जो Mental Aptitude आपका है इससे रिलेटेड डेली एक वीडियो आप सभी लोगों को चैनल के माध्यम से दिया जाएगा, जो कि किसी भी कोचिंग संस्था की तरफ से कवर नहीं किया जा रहा है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।